Hello friends, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk channel, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं फाइनली थिएटर में रिलीज हुई फिल्म Bullet train के स्पॉइलर फ्री रिव्यू के बारे में, जिस फिल्म का ट्रेलर नहीं बल्कि जब कास्टिंग की अनाउंसमेंट की गई थी तभी से मैं इस फिल्म को देखने के लिए बहुत ही ज्यादा बेकरार था। जिसके बाद इस फिल्म का ऑफिशियल ट्रेलर निकल कर आ गया, जिसमें सोनी वालों ने अपने पुराने पैटर्न को ही फॉलो करते हुए इस फिल्म के ट्रेलर में पूरी की पूरी स्टोरी बता दी, जो कि ऑब्वियसली कोई एक्स्ट्रा है नहीं। और अगर आप सीधे कहानी की ही बात करें तो ये कहानी ब्रैड पिट के कैरेक्टर लेडी बर्ड पर फोकस करते हुए यही समझा रही है कि उसे एक सिंपल सा मिशन दिया गया है जो कि Bullet train में जाकर बस एक ब्रीफकेस को लाने का है, जिसके बाद उसके रास्ते में किन किन तरीके की प्रॉब्लम निकल कर आती है उसके लिए तो आपको फिल्म को ही देखना होगा, क्योंकि उस फिल्म में उसकी इस जर्नी में सिर्फ वही एक अकेला नहीं जो ब्रीफकेस के पीछे है, बल्कि और भी कई सारे शातिर खिलाड़ी जो ठीक उसी की तरह असेंशन भी है, वो उस बैग क्या और अपने बाकी दूसरे मकसद के लिए भी किसी भी हद तक जा सकते हैं। जिन सारी डिटेल्स को एक्सप्लेन करने के लिए ये फिल्म बस आपके दो घंटे ही मांगती है, जो कि अब आपको डेविड लीच की इस फिल्म को देना भी चाहिए या नहीं। चलिए उन सारी की सारी डिटेल्स पर बात करते हैं, लेकिन इंट्रो के बाद, जिस पर आने से पहले हर बार की तरह बनती है मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट, जो कि है इस चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो फिल्म के सिंपल से प्लॉट और ट्रेलर को देखकर आप ये चीज बहुत ही अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि सोनी वालों ने इस फिल्म पर दाव फिल्म की कास्ट और डायरेक्टर को ध्यान में रखकर खेला था, जो मेरी नजर में तो डेफिनेटली इस फिल्म के तौर पर पूरी तरीके से पास हुआ है। यानी कि फिल्म बहुत ही ज्यादा माइंड ब्लोइंग है, जो आपको बिल्कुल भी ना बोर करते हुए बहुत ही अच्छी फन राइड के साथ साथ काफी ब्रूटल एक्शन सीन्स भी दिखाती है। और हाँ, काफी दूर से दिखाया गया सेक्स सीन भी, जिसके अकॉर्डिंग तो मैं ये फिल्म आपको डेफिनेटली फैमिली के साथ बैठकर देखने की एडवाइस बिल्कुल भी नहीं दूंगा। जिसके बाद सीधे बात करें इस फिल्म की हिंदी डब की, तो वो भी कमाल की है। इतनी कि फिल्म का इंग्लिश वर्जन कुछ कुछ पोर्शंस में जहां पर मार खाता है, ये फिल्म अपने हिंदी डब में उन खामियों को पूरी तरीके से ढककर एक बहुत ही अच्छी हिंदी डबिंग फिल्म देती है, जो इसी बात की कंफर्मेशन भी कर देते हैं कि अगर चाहो तो फिल्मों को काफी अच्छे ढंग से हिंदी में डब कर कर रिलीज किया जा सकता है। क्योंकि अब अगर इस फिल्म के इंग्लिश वर्जन की बात करें तो हमेशा मेरी नजर में ओरिजिनल ही बेस्ट होता है, लेकिन कहीं कहीं पर यह फिल्म अपने कुछ डायलॉग्स को बिल्कुल भी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाती, जिसका क्रेडिट तो फिल्म के बीजीएम को ही जाता है, क्योंकि डायलॉग्स बोलने से पहले ही फिल्म के बीजीएम को काफी ज्यादा लाउड किया गया था। और जब कोई कैरेक्टर फोन पर बात करता है तो वो आवाज भी आपको इंग्लिश डब में बिल्कुल भी सही तरीके से सुनाई नहीं देती, जबकि हिंदी डबिंग में ये सारी की सारी कमियां पूरी तरीके से गायब ही हो गई है। बाकी हर एक एक्टर पर भी हिंदी डब की वॉइस बिल्कुल ठीक ठाक मैच कर रही है, जिससे हटकर अब सीधे आ जाते हैं फिल्म के टॉपिक पर, जिस पर मैं आपको बस एक ही बात कहूंगा कि आपको बस आपके टाइम को ये सोचकर बिल्कुल भी नहीं जाना कि ये फिल्म उसे अच्छी तरीके से पास करवाएगी, बल्कि ये फिल्म मुझे लगता है थिएटर में हर एक को मस्ट वॉच करनी चाहिए, जो कि एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है एंटरटेनमेंट का, कि असल में ऑडियंस को किस तरीके से एंटरटेन कर कर एक बहुत ही अच्छी फिल्म को फन के साथ डिलीवर किया जा सकता है, जिसमें तारीफ तो डेफिनेटली हर एक एक्टर्स की बनती ही है, जिन्होंने इस बिना स्टोरी की फिल्म में बहुत ही अच्छी सी एक्टिंग कर कर यही बता दिया कि परफॉर्मेंस के चलते फिल्मों को कितना ज्यादा अच्छा बनाया जा सकता है। हालांकि मैं ये नहीं कहता कि फिल्म की कहानी काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल होने की वजह से ये फिल्म आपके मजे को खराब करेगी, बल्कि उसी में ये फिल्म अगेन कहूंगा बहुत ही अच्छी तरीके से खेलते हुए आपको एक काफी सेटिस्फाई सी एंडिंग पर भी ले आती है, जो journey non stop brutally action के साथ साथ कई अच्छे कॉमेडी पंचेस के साथ चलती है। और अगर उसमें किसी को क्रेडिट दिया जाए तो ये क्रेडिट टैंग और लाइमन के कैरेक्टर को ही जाएगा, जो दोनों कैरेक्टर आपको इतने ज्यादा औसम लगेंगे कि डेफिनेटली स्टूडियो को भी इस पर सोचते हुए इन कैरेक्टर्स को एक सोलो मूवी देनी चाहिए। उसके बाद जाकर इस लिस्ट में दूसरा नाम ब्रैड पिट के कैरेक्टर का आता है, जो फिल्म के लीड तो है ही, लेकिन फिर भी उनसे अच्छे अच्छे एक्टर्स इस फिल्म में अपनी छाप छोड़ने में पूरी तरीके से कामयाब रहते हैं। और इसके अलावा इस फिल्म में जो कैमियो के बम्स को फोड़ा गया है वो भी बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग है, जिसमें अगर आपने इस फिल्म का ट्रेलर नहीं देखा है तो फिर ये फिल्म आपके लिए कई सारे सरप्राइजेस से भरी हुई है, जिस पर मुझे लगता है सोनी वालों को भी ध्यान देते हुए इस फिल्म को कुछ उसी तरीके से प्रमोट करना चाहिए था। लेकिन अब आज की तारीख में जो चीज नहीं छुपती, खास करके बड़े बड़े नाम जो अगेन कहूंगा इस फिल्म के साथ जुड़े हुए थे, तो ऐसे में स्टूडियो भी कुछ नहीं कर सकता। लेकिन अगर आप उन चीज से बचते हुए इस फिल्म को थिएटर में जाकर एंजॉय करते हो तो वो मजा बहुत ही दुगना नहीं बल्कि तिगना हो जाता है, क्योंकि ये फिल्म खुद में ही बनाई गई एक ऐसी ट्रीट है जिसे फिल्म की स्टोरी से हटकर अगर बाकी दूसरे डिपार्टमेंट में देखा जाए तो ये डेफिनेटली एक मास्टरपीस है, जो कई सारे क्रिटिक्स को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही कि असल में इस फिल्म को डेविड लीच ने बनाते वक्त कितना ज्यादा एंजॉय किया है, जिनका डायरेक्शन देखकर आप भी समझ जाओगे कि उनकी नजर फिल्म के डायरेक्शन से लेकर बाकी दूसरे डिपार्टमेंट पर कितनी ज्यादा थी। चाहे बात फिल्म के एक्शन की हो या फिर कॉमेडी की, आपको उनकी छाप हर कहीं पर नजर आ जाएगी। और हाँ, उनका छोटा सा कैमियो भी, जिसके बाद इस फिल्म के अमेजिंग डायरेक्शन से हटकर बात करें फिल्म की बहुत नहीं बल्कि काफी ज्यादा खूबसूरत सिनेमेटोग्राफी की, तो फिल्म की हर एक फ्रेम ऐसे अमेजिंग सिनेमेटोग्राफी से भरी पड़ी है, जिन सीन्स को देखकर अंदर से सुकून मिलता है। और उस पर कमाल करने का काम फिल्म के कलर करेक्शन कर देते हैं, जिन्हें देखकर ये विश्वास नहीं होता कि ये फिल्म 80 से 90 मिलियन के बजट में बनाई गई है, क्योंकि फिल्म को बहुत ही ओपी लेवल का रखकर ट्रीट किया गया है, जिसकी तारीफ करते करते मैं बिल्कुल भी नहीं थकूंगा। और अब इसके बाद बात करें फिल्म के सबसे बड़े हीरो की, तो वो है फिल्म का एडिटर, जिसने इस काफी सिंपल सी स्टोरी को इतनी बेहतरीन तरीके से एडिट कर कर हमारे सामने प्रेजेंट किया है कि हर एक कैरेक्टर की सिचुएशन और उनकी ओरिजिन तक को जिस तरीके से पास्ट और प्रेजेंट में डालकर प्रेजेंट किया गया है वो तक आपको बिल्कुल भी नहीं खलता, बल्कि आप उस फ्लो में चलते हुए अगेन कहूंगा इस फिल्म को बहुत ज्यादा इंजॉय करते हो। इतना कि मैंने सुबह से इस फिल्म को दो बार देखा है और तीसरे की प्लानिंग भी मैंने कर रखी है, क्योंकि दो बार देखने के बाद भी इस फिल्म से मेरा मन बिल्कुल भी नहीं भरा, जो कि बेसिकली सुपर जॉनर से हटकर एक अलग ही टॉपिक की फिल्म है, जिनके लिए हॉलीवुड को जाना जाता है। इसके अलावा फिल्म के वीएफएक्स भी अच्छे हैं, खास करके एंड का, जो चीज कई लोगों को चीप लगेगी तो मुझ जैसों को बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि फिल्म में जो कुछ भी होता है वो काफी स्टूपिड तो है, लेकिन उनकी प्रेजेंटेशन बहुत ही स्मार्ट तरीके से की गई है, जिस कारण से इस फिल्म में जो कुछ भी हो रहा होता है आप उन पर बिलीव करना शुरू कर देते हो। और उसके बाद बात रही फिल्म के मेन विलेन की, तो उसे लेकर आपने ये भी सुना होगा कि उस कैरेक्टर को लेकर जितनी ज्यादा फिल्म की शुरुआत से लेकर एंड होने तक हाइप बनाई गई थी वो किसी भी काम की नहीं निकलती। तो मैं उस मामले में तो यही कहूंगा कि आपने भी ऐसे कई महान कैरेक्टर्स के बारे में असल लाइफ में सुना होगा जिन्होंने इतिहास में तो काफी बड़े बड़े काम किए थे, लेकिन जब उनकी मौत को लेकर जब एंड पर आते हैं तो यही सोचते हैं कि इतने लेजेंड कैरेक्टर को कोई ऐसे कैसे मार सकता है। तो वैसा ही कुछ इस फिल्म के विलेन के साथ हुआ है। हालांकि अगर इस फिल्म को क्रिटिक्स की नजरों से देखा जाए तो ऐसी कई सारी कमियां इस फिल्म से निकल कर आ जाएगी, जिन्हें मैं तो बस सिंपली कहूंगा कि इग्नोर कर कर आप इस फिल्म के काफी दमदार कंटेंट को एंजॉय करो। जो चीज यही सिखाती है कि फिल्म के डायरेक्टर डेविड लीच अपने इन जॉनर्स में कितने ज्यादा स्मार्ट हो चुके हैं कि असल में फिल्मों को किस तरीके से खेल कर लोगों के सामने प्रेजेंट किया जा सकता है। जिनसे हटकर अब सीधे आ जाते हैं इस फिल्म की रेटिंग पर, जिनमें अगर बात की जाए फिल्म के एक्शन की तो फिल्म के शुरुआत के 20 से 25 मिनट तक तो कोई एक्शन शुरू नहीं होता, लेकिन जब इस रफ्तार को शुरू किया जाता है तो वो फिल्म के एंड तक बरकरार रहती है। हाँ, फिल्म के बहुत ही अच्छे कॉमेडी टोन के साथ, जिन्हें ध्यान में रखकर मैं इस फिल्म के एक्शन को पाँच में से साढ़े तीन स्टार की रेटिंग दूंगा। और वही बात रही फिल्म की कॉमेडी की, तो वो तो पाँच में से चार स्टार डिजर्व करती है, क्यों तो उसका पता आप खुद फिल्म देखकर लगा लीजिएगा। जिसके बाद आ जाए फिल्म के ड्रामा पर, तो कहानी बिल्कुल भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है, जिसकी शुरुआत से ही आपको ये पता रहता है कि फिल्म एंड किस तरीके से होगी, और वैसा ही गेस आपका काम भी करता है क्योंकि ये फिल्म उसी ट्रैक पर चलते हुए खत्म भी होती है, जिस हिसाब से ये रेटिंग पाँच में से तीन स्टार की बनती है। और फिर बात करें फिल्म के सस्पेंस की, तो काफी प्रेडिक्टेबल कहानी होने के बावजूद भी इस फिल्म में कई सारे सरप्राइजेस हैं, जिन्हें ध्यान में रखकर मैं इस फिल्म को पाँच में से दो स्टार की रेटिंग तो इस कैटेगरी में दे ही सकता हूँ। जिसके बाद आ जाए फिल्म के सिर्फ और सिर्फ थ्रिल पर, तो ब्रूटल एक्शन के चलते ये फिल्म इस कैटेगरी में पाँच में से ढाई स्टार डिजर्व करेगी। और फिर बात करें सीधे सीधे मास ऑडियंस की, तो नो डाउट मास ऑडियंस की नजर में ये फिल्म सीधे परफेक्ट स्कोर करते हुए ए प्लस की कैटेगरी ले जाती है। जिसके बाद आ जाए क्रिटिक्स पर, तो क्रिटिक्स की राय इस फिल्म को लेकर बिल्कुल भी खास नहीं है, यानी कि उनकी नजर में ये फिल्म बी की कैटेगरी की है, जिनसे हटकर तो मैं इस फिल्म को परफेक्ट स्कोर नहीं बल्कि ऑनेस्टी पर चलते हुए एक ही कैटेगरी में रखूंगा। रीजन मैंने आपको इस वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है। बाकी इस फिल्म के एज ए फैंस के अकॉर्डिंग ये फिल्म तो ए प्लस की रेटिंग डिजर्व करती ही है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा ऑनेस्टी के नाम पर एक ही रेटिंग इस फिल्म के लिए बिल्कुल ठीक है, जो कि फिलहाल तो बस मेरा पर्सनल ओपिनियन है डेविड लीच की कमाल की इस साल की रिलीज हुई action comedy film Bullet Train को लेकर, जिस बारे में बनेगी आपकी राय जो आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हो, क्योंकि अब वक्त है इस वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं अजीज, आप देख रहे थे movies talk चैनल, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ जल्दी आपसे दूसरी किसी वीडियो में किसी और फिल्म या फिर किसी और सीरीज के टॉपिक पर बात करते हुए। तब तक के लिए आप मेरे चैनल के बाकी दूसरे वीडियोस को एंजॉय कीजिए। Till then bye.